हरी कृष्ण आज का प्रसंग बड़े ध्यान से सुनना और इस बीच में बता दें कि परसों बुद्वार 31 जुलाई को एका दशी है आप जरूर एका दशी कब रत करना मेरे साथ सुबह जल्दी उठना सुबह साड़े चार से साड़े पांच ब्रह्म मोरत अरली मॉर्निंग में उठकर हमारे साथ जब करना हरी कर्था सुनना ओनली ओन यूटीब चैनल दामोदरदास पर लाइव रहेगा हम आपको बता दें कि जब भगवान स्री कृष्ट की उंगली में चक्र लगा जब भगवान स्री कृष्ट ने शिशुपाल का सिर धड़ से अलग किया और उ ऐसे ऐसे शब्दों का उच्चारण कर रहा था कि सभा में बैठे वे सभी लोगों को बुरा लग रहा था लेकिन जब उस शिशुपाल ने सो अब शब्द कहे तब तक तो भगवान ने उसको कोई दर्ड़ नहीं दिया तथ पस्चात भगवान ने देखा कि अब ये और ज पुदर्शन चुक्र लोटा और क्रिष्ट की उंगली में जाके वो चक्र लगा चक्र लगा तो भगवान ने जान बुच किया एक लीला की तो भगवान की उंगली में सर्रक्त निकल रहा था वहां से माता द्रौपती उठी तुरंत एक साड़ी का पल्लू का टुकड़ा खाड़के एक चितरा निकालके स्री कृष्ट की उंगली में बांदा। तब भगवान स्री कृष्ट मुस्करा रहे हैं और मन में सोच रहे हैं क्रिष्ट के हे द्रौपदी आप मेरी भेहनों और आपने मुझे एक टुकड़ा दिया है। देखो द्रौपदी तो वो टुकड़ा बांद के भूल गई होगी। एक छोटा सा टुकड़ाई तो था जो कृष्ट को दिया लेकिन कृष्ट नहीं भूले। उसको अने को वस्तर से ढग देते हैं। देखो उस टुकड़े में जितने धागे नहीं थे उससे ज़्यादा क्रिष्टन ने उनको वस्तर देते हैं। द्रोपदी ने तो एक टुकड़ा दिया वो देकर भूल भी गई होगी कि छोटी मोटी सेवा थी पर भगवान ने कितना दिया जरा सोचो। इंसान जब ईश्वर को समय देता है भजन करता है अच्छे कर्म करता है दान पुन्य करता है वो सकता हम ये सब करके भूल जाएं लेकिन वो नहीं भूलता है और वो उसका परिणाम अच्छा देई देता है। ये कथा आगे जरूर फॉरवड करना आप जहां भी कुछ दान धरम सेवा भजन करते हो तो कभी आपका वियर्थ नहीं जाएगा। खूब भजन कीजई ये आपका वियर्थ नहीं जाएगा आभी जो कता सुन रहे हो ये आपका वियर्थ नहीं जाएगा। क्रिश्ट हरी क्रिश्ट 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 हरी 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 राम हरी राम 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 हरी हरी हमारी यूट्यूब चैनल दामोदर दास को सब्सक्राइब करना न भूले एक और चैनल है श्री मदुसुदन बापुजी इसको भी सब्सक्राइब करना न भूले हरी कृष्टा